साथियों नमस्कार। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी का एक नया अपडेट आया है ओएमआर सीट वाले पेपर को लेकर, क्योंकि एक दिन पहले हमने वीडियो बनाई थी कि ओएमआर सीट के साथ परीक्षा के विषय के दो पेपर होंगे, लेकिन साथियों अब एक नया अपडेट आया है। तो वो क्या है अपडेट, पूरा अपडेट जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना, वो सारी आपकी भ्रांतियां दूर हो जाएंगी कि अब की बार दो पेपर होंगे या एक, और होंगे तो क्यों होंगे और नहीं होंगे तो क्यों होंगे। तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो बोर्ड परीक्षाओं के नए पैटर्न पर निजी स्कूलों की आपत्ति। हरियाणा के निजी स्कूलों ने शिक्षा बोर्ड के दसवीं और बारहवीं कक्षा के प्रस्तावित परीक्षा पैटर्न पर आपत्ति जताई है। प्राइवेट स्कूल संघ में प्रतियोगी परीक्षाओं की तर्ज पर वस्तुनिष्ठ परीक्षा लेने का आग्रह किया है। संघ के प्रदेशाध्यक्ष सत्यवान कुंडू ने कहा कि इस परीक्षा पैटर्न के अनुसार बोर्ड परीक्षा के दौरान पहले 45 मिनट में वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्र देगा, जिसे हल करने के लिए ओएमआर सीट दी जाएगी। इस पेपर में 30 से 40 प्रश्न होंगे। उन्होंने सवाल उठाया कि जब सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं में यानी कंपटीशन एग्जाम के अंदर एक प्रश्न के लिए दो मिनट दिए जाते हैं, तो बोर्ड परीक्षा में बच्चों के साथ यह अन्याय क्यों किया जा रहा है। समय कम होने के कारण बच्चे परीक्षा पूरी नहीं कर पाएंगे और इसका सीधा सीधा असर बच्चों पर पड़ेगा। और साथियों ये बोर्ड के बेतुके प्रयोगों का चर्चा में रहा है कि हर बार बोर्ड कोई ना कोई बेतुका बयान करता है, बेतुका प्रयोग करता है। अब नए एग्जाम पैटर्न में सीधे तौर पर बच्चों से खिलवाड़ किया जा रहा है, जिसे कभी भी किसी स्थिति में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसलिए बोर्ड को चाहिए कि ये ओएमआर सीट वाला पैटर्न बदलकर समय वस्तुनिष्ठ के प्रश्न दिए जाएं और समय भी बढ़ाया जाए। तो साथियों इसी प्रकार हरियाणा स्कूल शिक्षा विभाग मार्च में होने वाली बोर्ड परीक्षाएं ओएमआर सीट पर नहीं लेगा। सरकारी स्कूलों के लेक्चरर के विरोध जताने पर सेकेंडरी शिक्षा निदेशक ने यह हामी भर दी है तथा शिक्षा निदेशालय ने बायोलॉजी का पाठ्यक्रम कम करने के लिए भी शिक्षा बोर्ड को पत्र लिखा। वीरवार को हसला प्रतिनिधिमंडल की सेकेंडरी शिक्षा निदेशक जे गणेशन के साथ प्राध्यापकों से जुड़े विभिन्न मुद्दों पर निदेशालय में बैठक हुई। हसला राज्य प्रधान दयानंद दलाल ने बताया कि मार्च में होने वाली बोर्ड परीक्षाएं ओएमआर सीट पर न कराने को लेकर निदेशक ने सहमति जताई है। तो वर्तमान स्तर में परीक्षाओं के मद्देनजर स्कूलों में अन्य सहपाठ्य क्रियाओं की बजाय पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। तो साथियों, इस प्रकार अब डायरेक्टर साहिबान ने भी ये हामी भर दी है कि ओएमआर सीट पर नहीं होगी परीक्षाएं। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि पिछली वीडियो के में अब बदलाव आया है। पहले हमने कहा था दो पेपर होंगे, ओएमआर वाला और एक वस्तुनिष्ठ के साथ, ये ओएमआर वाला और दूसरा आपका डिस्क्रिप्टिव। लेकिन अब हम कह सकते हैं कि डायरेक्टर साहिबान जे गणेशन की तरफ से जो हामी भरी गई है, तो इसमें हम कहेंगे कि ओएमआर वाली सीट आपको नहीं दी जाएगी, बगैर ओएमआर के ही आपकी परीक्षा ली जाएगी। तो ये एक विद्यार्थियों की जीत है और यदि ऐसा होता है तो विद्यार्थियों के लिए काफ़ी अच्छा भी है, क्योंकि ओएमआर एक ऐसी चीज़ है जिसे बच्चों को भरने के लिए पहले उसको सिखाना पड़ता है, नहीं तो नए-नए बच्चे उसमें गलतियां बहुत करते हैं ओएमआर सीट को भरने के लिए, और समय भी कम दिया गया है। तो इससे बच्चों की, अभिभावकों की और अध्यापकों की जीत हुई है यदि ये डायरेक्टर साहिबान के बयान के अनुसार ऐसा तब बदलाव किया जाता है। तो आज की इस अपडेट में इतना ही। तो साथियों, यदि जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना, ताकि हर किसी के मन में ये प्रश्न था कि पेपर दो होंगे या एक, तो आपको पता चल जाए और सबको पता चल जाए। जितनी अधिक शेयर करोगे इतना ही लोगों को और विद्यार्थियों को पता चलेगा। तो जल्द मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।